Hello everyone, welcome to the Study Glows. आज हम बात करेंगे Mediterranean इलाके की। जैसे Mediterranean जो सी है उसके आसपास के इलाके को Mediterranean क्लाइमेट जोन के नाम से जाना जाता है। वो इलाका जाना जाता है सर्दियों में बारिश के लिए, बट अभी ऐसा हो रहा है कि वहां के विंटर में बारिश नहीं हो रहा है और एक्सट्रीमली dry winter हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, इस पूरी स्टडी को हम समझते हैं, क्योंकि ये हेल्प कर सकती है क्लाइमेट चेंज को समझने में, क्लाइमेट चेंज के एग्जांपल्स को समझने में, और किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में क्वेश्चंस इससे बन सकते हैं। ठीक है, तो ध्यान से देखना। हम बात करेंगे अजोर्स हाई की। अजोर्स हाई एक सब ट्रॉपिकल वेदर फेनोमिना है। सब ट्रॉपिकल वेदर फेनोमिना मतलब वेदर फेनोमिना तो आप समझते हो, इक्वेटर से थोड़ी दूर जाके लगभग 30 डिग्री 30 डिग्री नॉर्थ या साउथ जाने पे आपको जो एरियाज मिलता है उनको जनरली हम लोग क्या बोलते हैं, सब ट्रॉपिक्स बोल देते हैं। तो ये ऐसा एजोर हाई ऐसा वेदर फेनोमेना है जिसमें एबनॉर्मली ड्राई कंडीशन क्रिएट हो जाता है। एबनॉर्मली ड्राई मतलब कि ड्राई, चलो थोड़ा बहुत ड्राई एक बात समझ में आती है, but extreme dry condition create होना को हम लोग क्या बोलते हैं, एजोर्स हाई फेनोमेना के नाम से जाना जाता है। ठीक है, और ये कहाँ पे होता है, वेस्टर्न Mediterranean इलाके में है, जो कि इबेरियन पेनिनसुला के इलाके में मिलता है। ठीक है, स्पेन और पोर्टुगाल इबेरियन पेनिनसुला को काफी हद तक अक्वायर किए हुए हैं। तो ये एरिया मैं आपको पहले दिखा देता हूं कि कौन सा इलाके की हम बात कर रहे हैं। ये पहले है आपका Mediterranean सी। तो Mediterranean सी में ये हो गया स्पेन और पोर्टुगल का इलाका। तो ये इलाका जो आप देख पा रहे हो यही ये वो इलाका है जो इबेरियन पेनिनसुला के नाम से आपको जाना जाएगा। और साथ साथ में बात यहाँ पे ये हो रही है कि यही इलाका है जहाँ पे अजोर हाई की वजह से बहुत ज्यादा हाई प्रेशर क्रिएट हो गया है, और हाई प्रेशर क्रिएट होने से यहाँ पे एक्सट्रीमली dry winter हो रहा है। ठीक है, बट जनरली ये इलाका विंटर्स में किसके लिए जाना जाता है, वहां पे बारिश होती है, जिससे कि विटीकल्चर मतलब कि ग्रेप्स वगैरह की खेती ज्यादा अच्छे तरीके से हो पाती है। एजोर्स हाई में थोड़ी बातें और जान लें हम लोग, टेक्निकल बातें जो है। Azores high is a sub tropical high pressure system. तो ये कैसा प्रेशर सिस्टम है, हाई प्रेशर। ठीक है, ये एंटी साइक्लोनिक विंड से रिलेटेड है। एंटी साइक्लोनिक विंड मतलब साइक्लोन में क्या होता है, साइक्लोन में जो साइक्लोन की आई होता है वहां पे लो प्रेशर होता है। ठीक है, लेकिन एंटी साइक्लोन में जो आई होता है, जो सेंटर होगा वहां पे क्या होगा, हाई प्रेशर होगा। तो ये एंटी साइक्लोनिक विंड है। तो इससे क्वेश्चन रिलेट करके आपको पूछे जा सकते हैं किसी भी गवर्नमेंट एग्जाम में, चाहे तो साइक्लोनिक विंड से रिलेटेड, चाहे तो एंटी साइक्लोनिक विंड से रिलेटेड। ये एयर जो है ये कोइंसाइड करता है हेडले सर्कुलेशन से। हेडले सर्कुलेशन अगर आपने क्लाइमेटोलॉजी पढ़ा होगा आपने सर्कुलेशन ऑफ एयर पूरा एटमॉस्फेयर में पढ़े होंगे, NCERTs में दिया हुआ है, तो हेडले सर्कुलेशन आपको जरूर समझ में आता होगा। नहीं आया है तो मैं आपको हेडले सर्कुलेशन बिल्कुल पहले एक्सप्लेन कर देता हूँ। हेडले सेल क्या है या हेडले सर्कुलेशन क्या है? Hadley cell are low latitude overturning circulation. Low latitude मतलब कि छोटे हाइट पे 15, 20, 30 किलोमीटर तक की हाइट पे तक ये एयर सर्कुलेट करते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं? हेडले सेल बोलते हैं, जो कि इक्वेटर से लगभग 30 डिग्री लैटिट्यूड तक आगे और पीछे जाता है। जैसे ये देख लो, ये आपका हो गया एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन, ये आपका हो गया इक्वेटर, ठीक है। तो इक्वेटर पे क्या होता है आपको सबको पता है, इक्वेटर पे सनरेज बहुत तेज पड़ती है। सनरेज तेज पड़ने से क्या होगा, वहाँ की एयर जो है वो गर्म हो जाएगी। एयर गर्म हो जाएगी तो एयर ऊपर उठेगी। तो ये हेडले सेल जो है वो गर्म उठने वाले एयर को यहाँ पे आपको बता रहा है, ठीक है। ये आप यहाँ पे देख पा रहे हो। फिर एयर आगे की तरफ, इधर की तरफ मूव करती है या इधर की तरफ मूव करती है, और कुछ दूर बाद जाके लगभग 30 डिग्री के बाद इधर जाके क्या करती है, वापस से डिसेंड करती है। तो ये जब डिसेंड करेगी तो यही वो इलाका है जहां पे ये इबेरियन पेनिनसुला और Mediterranean सी का इलाका जो है कोइंसाइड करता है एजोर हाई के साथ। तो एजोर हाई और हेडले सेल का जो ये, जो नीचे आने वाला एयर सर्कुलेशन सिस्टम है वो जाके क्या कर जाता है, कोइंसाइड कर जाता है, ठीक है। तो ये हो गई हेडले सर्कुलेशन की बात। अब बात करते हैं कि स्टडी ने और क्या प्रोजेक्ट किया है, तो इससे प्रॉब्लम क्या होगा। प्रॉब्लम ये होगा कि वहां 30% डिक्लाइन आ जाएगा ओलिव में। ओलिव जैसे ओलिव ऑयल आप देखते हो ना, ग्रीन ग्रीन के ओलिव एक अलग अलग कलर ही है, ग्रीन जैसा होता है, तो वो ओलिव वहां पे काफी ज्यादा कल्टीवेशन किया जाता है, वहां से पूरे वर्ल्ड में सप्लाई भी होता है। उससे 2100 तक 30% डिक्लाइन देखने को मिल सकता है। 30% काफी सिग्निफिकेंट डिक्लाइन हो गया। क्लाइमेट चेंज का one of the negative consequence आप इसको समझ सकते हो। इसके साथ साथ और अगर ग्रेप वहां पे बहुत ज्यादा अंगूर भी उगाए जाते हैं, अंगूर लगभग 25 से 99% तक श्रिंक कर सकते हैं वो 2050 तक ही। तो ये एरिया जो है जो विटीकल्चर के लिए काफी उपयोगी है, काफी अच्छा माना जाता है। वहां पे विटीकल्चर मतलब कि अंगूर वगैरह की खेती कर पाना काफी मुश्किल होने वाला। ये मेन वहां पे प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिल सकती है इन फ्यूचर, ठीक है। अब बात आती है कि ऐसा क्यों हुआ। रिसर्चर ने जब रिसर्च किया तो ये पाया कि ये जो अजोर हाई है, ये अजोर हाई का बहुत गहरा लेना देना है आपके atmospheric green house gas concentration से। एटमॉस्फेरिक ग्रीन हाउस गैस मतलब चाहे तो आप कार्बन डाइऑक्साइड की बात कर लो, चाहे तो आप मीथेन की बात कर लो, चाहे तो आप सल्फर वाले डाइऑक्साइड या सल्फर वाले गैसेस की बात कर लो, ये सब क्या है, ग्रीन हाउस गैसेस है। और ये ग्रीन हाउस गैसेज की वजह से ऐसा होता है कि वहां पे एंथ्रोपोजेनिक क्लाइमेट चेंज हो रहा है और क्लाइमेट चेंज बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट कर रहा है एजोर हाई को, ठीक है। जब से इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन हुआ है 1850 के बाद की अगर हम बात करें तो 1850 के बाद से एजोर हाई का जो फेनोमेना है काफी ज्यादा यहाँ पे देखने के लिए मिल रहा है, ठीक है। उस 1850 के पहले इतना ज्यादा एजोर हाई वाला फेनोमेना इस एरिया में देखने के लिए नहीं मिलता था, बट अभी ये फेनोमेना काफी ज्यादा हो गया है, ठीक। अगर हम बात करें प्रेजेंट और फ्यूचर की, तो फ्यूचर में भी ऐसा प्रोजेक्ट किया गया है कि काफी ज्यादा एजोर हाई और ज्यादा इंटेंसिफाई होने वाला है, और इंटेंसिफाई होके क्या होगा, उस एरिया में जो बारिश है, जो रेन है, जो विंटर्स में जो रेन काफी ज्यादा होती थी, वो रेन जो है वो काफी कम हो जाएगी और वहां पे सूखा और अकाल पड़ने की संभावनाएं है। तो इस तरह से हम फ्यूचर के क्लाइमेट रिस्क को देख पा रहे हैं, और फ्यूचर के क्लाइमेट रिस्क को देखने के साथ साथ हम विटीकल्चर और ओलिव प्लांटेशन में क्या ऐसे सुधार वहां पे करें कि जिससे आगे फ्यूचर जनरेशन को इफेक्ट ना पड़े, वो सब चीज हम लोग समझ पाएंगे, ठीक है। एक वर्ड बोला जाता है danger foreseen is half avoided. अगर आप डेंजर को पहले से अगर आपने सुन लिया, देख लिया, तो उसको आधा आप अवॉइड कर सकते हो। तो ये स्टडीज जो है वो डेंजर को ही प्रोजेक्ट करती हैं, जिससे कि इससे कुछ ऐसे स्टेप उठाए जा सके जिससे कि डेंजर को आगे फ्यूचर में कम किया जा सके। ये कितना सुंदर Mediterranean इलाका है जहाँ पे ये घटनाएं, ये चीज देखने के लिए मिल रही है। अब एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट की बात कर लूं, जैसे मैंने बोला कि ये जो एटमॉस्फेरिक सर्कुलेशन था वो भी NCERT का पार्ट है। उसमें हेडले सेल के अलावा फेरल सेल भी आपने देखा, पोलर सेल भी देखा। तो ऐसी चीजें आप डिटेल में NCERT की चीजें आपको डिटेल में पढ़नी है तो उसके लिए हमारी NCERTs के अलग लाइव कोर्सेज हैं। आप कंबाइंड NCERT कोर्सेज ले सकते हो जिसमें कि History, Polity, Geography, इकोनॉमी सारी चीजें आपको NCERTs की पढ़ाई जाएंगी, ठीक है। या फिर आप अगर सिर्फ History का पढ़ना है तो History में ओल्ड और न्यू दोनों तरह की NCERT आपको पढ़ाई जाएगी। ओल्ड और न्यू मतलब कि नई वाली NCERT जो नई सीरीज गवर्नमेंट निकाली है, और ओल्ड वाली NCERTs कुछ टॉपर्स ये मानते हैं ओल्ड NCERT ज्यादा अच्छी है। आपको जो NCERTs पढ़नी है वो दोनों NCERTs इसके साथ अवेलेबल है, ठीक है। तो आई आई होप आपको लेक्चर समझ में आया होगा। जय हिंद, थैंक यू।